अभी 2024 में लोकसभा इलेक्शन और 2025 विधानसभा इलेक्शन की तैयारी चल रही है। सभी राज्य नेता और नेता जो है अपने अपने प्रचार प्रसार में लगी हुई है। और आज हम लोग एक ऐसे सुदूर देहात कहा जाए तो उस गांव में मौजूद हैं जहां की ये एकदम से महादलित बस्ती है। और ये लोग का क्या विचार है सरकार के प्रति और आने वाले दिन में किनको वोट करेंगे और किनके साथ जो है ये लोग मिल के काम करेंगे और किनको सरकार के रूप में और केंद्र में ये लोग देखना चाहती है। आ, तो आइए हम जानते हैं। अभी इलेक्शन आने वाला है, आप किनको अपना सरकार के रूप में देखना चाहते हैं?
nitish kumar को तो नहीं देंगे, खर बहुत गड़बड़ आदमी है।
कैसे गड़बड़ है?
गड़बड़ गाली देता है, उसका दिमाग खराब हो गया और क्या क्या है उसमें।
कहाँ किसको गाली दिया है?
लेडीज़ को गाली दिए हैं, पूरा भारत को लेडीज़ के गाली दिए हैं बिहार का।
अच्छा।
हाँ, इसको वोट नहीं देंगे, ये सरकार सही नहीं, फुल छाप को देंगे।
अच्छा, आप लोग जो है BJP को वोट करेंगे। क्या BJP में ऐसा क्या खूबी नज़र आ रहा है BJP?
बहुत अच्छा है ये, जो भी काम करता है बहुत अच्छा। सिलेंडर दिए हैं, बहुत विकास किए हैं, वही नहीं किए हैं और कौन किया है यहाँ पर।
अच्छा, आप लोग को मालूम है कि nitish kumar जो है महिलाएं के प्रति जो है सदन में कुछ बोले थे, आप लोग जानते हैं?
आज जे छै लोग बोलै छै जे कहै छै नेट पर देने छै, कहै छै गाली देलकै सर, सरकार सही नहीं है सर, ऐसा सरकार नहीं रखना है।
हम्म, नहीं है सही।
देखिए कैसा कैसा हो रहा है।
nitish kumar तो अच्छा अच्छा काम कर रहा है, उनको जो है बहुत सारा रोजगार दे रहा है।
नहीं देते हैं सर किछो नहीं। इधर बिहार में सर किछो नहीं दै छै, वैसे बोलै छै।
अब आने वाला समय में जो इलेक्शन होगा तो आप लोग किसको वोट देंगे?
किसी के नहीं देंगे, जो अच्छा करेंगे उसी के देंगे।
हाँ? कौन आपको कौन अच्छा लग रहा है?
हाँ? फूल छाप सर।
फूल छाप अच्छा लग रहा है।
हाँ।
आ, कौन सरकार आपको अच्छा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है फूल छाप।
फूल छाप।
हाँ।
क्यों उस, वो क्या ऐसा क्या किया?
नीतीश के नहीं देगा वोट।
क्यों नहीं दीजिएगा?
ओ खराब खराब गारि पड़ै छै।
दलित और महादलित का सरकार है nitish kumar.
नहि छियै सरकार, ओ फूल छाप के देबै वोट।
फूल छाप को वोट दीजिएगा।
हाँ, फूल जे फूल छै।
जीतन मांझीके देबै भोट, ककरो नहि चिन्है छियै।
जीतन मांझी को कह दीजिएगा।
जीतन मांझी रक्षा करै छै।
कभी आया है मिलने आपसे?
मिलै लए आबै छै।
सरकार कोनो सरकारके वोट नहि देबै।
नीतीशके नहि देबै आब नीतीश।
एक साल से फ्री में राशन मिले छै हमरा आरके।
अच्छा,
एक साल से सर राशनो ने फ्री में मिलैत रहे, सब कुछ पैसे, बिजलियो बिल आबै छै एते आबै छै, कखनो से एते टका कए दै छै। आँय, गरीब छियै, कहियो जमीनो ने छै लगमे छै,
BJP का सरकार जो है वो क्या दे रहा है आपको?
किछो नहि दै छै सर, राशन टा फ्री दै छै।
इधर कुछ जेंट्स लोग हैं, इनसे हम बात करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम है सेवालाल सदा।
सेवालाल सादा। आने वाले समय में आपको तो पता होगा कि इधर जो है मंत्री वाला भी चुनाव है, या फिर 2025 में जो है विधानसभा का इलेक्शन है, तो इधर जो 2024 के इलेक्शन में आप किसको जो है प्रधानमंत्री के रूप
पहले भी जा रहे हैं हम लोग उसको पास था, लेकिन आप नेता के पास हम लोग नहीं आए।
क्यों नहीं है?
हाँ, नहीं वो आए पलटू आए, पलटू राम है, इधर से उधर इधर से उधर। हम लोग देंगे कमल छाप फूल।
अच्छा, ऐसा क्यों? कमल छाप में क्या ऐसा खूबी है, क्या ऐसा नज़र आ रहा है?
नज़र उसको खूबी है जो राहत को जनता को बहुत राहत है, जिनिस भी मिलता है और कोई तरह का बात है फ्री मिलता है। अब वो अखन चालीस टका जिनिस है। अब गरीब आदमी जो है वो और, और गया कमाने के लिए बाहर, वो महिला से लाता है राशन, बैठ के खाता है।
आप एक तरफ से देख रहे हैं कि राशन फ्री में मिल रहा है, सरकार जो है केंद्र सरकार राशन फ्री में दे रही है, लेकिन इधर महंगाई जो है दिन दुगना रात चौगुना जो बढ़ रही है, इसमें किसका हाथ है?
ये हाथ है नीतीश को।
अरे केंद्र सरकार के द्वारा महंगाई बढ़ाया जा रहा है, हर चीज़ पे टैक्स दिया जा रहा है।
नहीं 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 नहीं, ये केंद्र सरकार है ना, हम लोग ने एम कर लिया है मोदी को वोट देंगे, चाहे जो नेता आएगा कमल छाप फूल छाप में। हम लोग पक्ष में रहे ना घुराकर, हम लोग न अंग्रेज के देंगे न नीतीश के देंगे, चाहे एक कमल छाप के देंगे हम लोग जरूर। हम लोग एक गुट कर लिया, एक राय कर लिया है, चाहे जो होगा होगा।
अच्छा, आप किन को वोट दीजिएगा?
हम वोट किसको देंगे?
हम्म
देखिए, हम वोट अभी किसको हम चुनो नहीं किए कि हम किसी को देंगे। जब से ही नीतीश आया है बिहार के मंत्री में, आज तक कोई लाभ नहीं मिले, आज तक कोई लाभ नहीं मिला। जितना भी काम हुआ है सब घोटाले के काम किया है, घोटाला काम किया है।
मास्टर
प्रखंड से लेके जिला तक अभी तक कोई सुनवाई नहीं किया। जब हमारे मंत्री भी जब सुनवाई नहीं करता है तो यहाँ के स्टाफ क्या सुनवाई करेंगे। आज तक न मनरेगा योजना हम लोग सुनबे किए लेकिन किए नहीं।
बंद हो गो,
इंदिरा आवास सुनबे किए लेकिन अभी तक दिया नहीं है, नहीं
मिला नहीं है। आप ये सीधा बताइए कि कुछ नहीं मिला है,
कुछ भी नहीं मिला है।
कुछ भी नहीं मिला है।
सड़क तक अभी महादलित में नहीं पहुंचा है।
तो आप लोग क्या रखे हैं, उम्मीद क्या कर रहे हैं आने वाले समय में सरकार में किसको देखना चाहते हैं?
हम लोग वो आने वाले समय में हम जीतन राम मांझी को हम लोग समर्थन हुए हैं, जिस पर कि जब से 2019 से हम उन पे आए हैं और उसमें हम पार्टी से गया है।
अच्छा,
हम बहुत अच्छा भी काम करते हैं और सुनवाई भी करते हैं। जो भी काम करते हैं वो बहुत अच्छा ढंग से काम करते हैं और, और सुनवाई भी करते हैं।
आ, इधर आइएगा।
नदी खाली मास्टर का कहाँ
nitish kumar जो है विधानसभा भवन में और क्या विधान परिषद में दोनों जगह जनसंख्या नियंत्रण पे कुछ टिप्स बता रहे थे। आ, क्या आपको कुछ मालूम है?
जी मालूम है, वो टिप्स नहीं बता रहे थे बल्कि गंदा लफ्ज का उच्चारण किया, जैसा कि उनको नहीं, क्योंकि एक वस्त्र लेके ही सारा चीज़ तन शरीर, कौन नहीं जानता है कि शरीर के अंदर क्या है, जेब के अंदर क्या है। लेकिन ये जो है ओपनली एक लुच्चा लफंगा आवारा के जैसे होता है वैसा बात कर दिए। बहुत गंदा शब्द जो हम नहीं बता सकते हैं, इतना नीच बात बोला जो हमारे जितना भी विधायक और हमारे राज्य के माँ बहन छात्र छात्रा और भी अन्य समाज इस पर बहुत निंदा किया और हम भी निंदा कर रहे हैं। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के जीतन राम मांझी भी इस सवाल पर किए तो उनको भी तुम ताम कर दिया। अरे तुम क्या बोलेगा, हम कहते हैं उम्र में हर चीज़ में हमारे जीतन राम मांझी बड़े हैं, श्रेष्ठ हैं और यहाँ तक कि उनका आज तक एक भी छवि का कलंकित नहीं हुए हैं और उनको तुम ताम करे जो पूरा देश उनको नमन करते हैं, गार्जियन मानते हैं।
इससे आपको क्या लग रहा है nitish kumar का भविष्य किस ओर जा रहा है?
अंधकार की ओर जा रहा है, दलदली में जा रहा है, प्रकाश नहीं बल्कि अंधेरा में जा रहा है। और इनको हम पूरा बिहार स्तरीय का अवलोकन करें तो इनको इस्तीफा, शर्म अगर तन को होगा शरीर में तो इस्तीफा मार दें। ये गद्दी पर बैठने लायक नहीं है, शासन करने लायक नहीं है। इनको दिमागे नहीं काम कर रहा है कि किसके निकट क्या बोलना है। और गरीब को साफ गरीब को जो है एकदम कहीं के नहीं छोड़ा, जो कि गरीबे के दलिते महादलित के वोट लेके वो जीता है और हर बार जीतता है। अभी देखिए दिल, दिल के इस बार काया पलट होने वाला है, इस बार काया पलट होने वाला है।
इस बार क्या होने वाला है? इस बार तो वो वो केंद्र से चुनाव लड़ने वाला है।
ये नीतीश और लालू दोनों गया और कांग्रेस भी गया, कोई नहीं। जीतन राम मांझी है, कमल छाप है, जो गठबंधन है यही सब है। और हम लोग उनको कमल छाप पूरा समर्थन रहेंगे तन मन धन।
बाकी आप लोग अगर कहीं भी जाएंगे, अगर गांव स्तर पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि जनता जो है एकदम nitish kumar से और ये महागठबंधन से नाराज़ हो चुकी है और कमल छाप के और जो है अपना रुख अपना ली है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों की क्या राय बनती है सरकार के ऊपर, आ, क्या सोच रहे हैं सरकार के बारे में, कमेंट बॉक्स में जाके राय ज़रूर देंगे। धन्यवाद।